Good morning. Linear equations in two variables क्या होता है, आइए पहले इसे समझ लेते हैं। यदि कोई equation x plus b y plus c is equal to zero यदि इस फॉर्म में हो <coughs> तो उसे कहते हैं linear equations in two variable. Linear equation इसलिए कि इसमें जो वेरिएबल है एक्स और वाई दोनों का पावर वन है, इसलिए लीनियर इक्वेशन हुआ। टू वेरिएबल्स इसमें है, एक्स और वाई दो वेरिएबल्स आए। ए बी सी कांस्टेंट होते हैं, जिसमें ए बी सी ये रियल नंबर्स होते हैं, ये सारे होते हैं रियल नंबर्स और होते हैं constant. A B C are constant and X and Y are variables. चूँकि ये इक्वेशन वन डिग्री वाला इक्वेशन है, एक्स का पावर वन है, वाई का पावर वन है, इसलिए इसे कहते हैं लीनियर इक्वेशन। और टू वेरिएबल्स है, एक्स और वाई, टू डिफरेंट वेरिएबल्स लिया गया है, इसलिए इसे कहा जाता है linear equation in two variable. ये तो सिंगल इक्वेशन हुआ। यदि डबल इक्वेशन हो, a pair of linear equation हो, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन हो, तो उसे किस फॉर्म में लिखा जाता है? यदि सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन हो, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन हो, तो पहला इक्वेशन को लिखा जाता है a one x b one y c one is equal to zero, और दूसरे इक्वेशन, इक्वेशन को लिखा जाता है a two x plus b two y plus c two is equal to zero. इसे कहते हैं पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस। ये पहला इक्वेशन हुआ, ये दूसरा इक्वेशन हुआ। अब इससे रिलेटेड कुछ और बातें हैं, आइए उसको पहले समझ लेते हैं। ये दोनों इक्वेशन का सॉल्यूशन कैसा होगा, कितना होगा? एक सॉल्यूशन होगा कि मेनी सॉल्यूशन होगा, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होगा, या कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, इसको पता करने का एक कंडीशन है। वो कंडीशन क्या है, पहला देख ले कंडीशन। तीन कंडीशन है। पहला कंडीशन है a one by a two is not equal to b one by b two. It means a one by a two का ratio b one by b two के रेशियो के यदि इक्वल नहीं होगा तो उसका सॉल्यूशन होगा unique solution. Unique solution means only one solution. Unique solution means only one solution होगा। अरे इसका ग्राफ ड्रॉ किया जाए ग्राफ यदि इसका ड्रॉ किया जाए तो टाइप ऑफ ग्राफ क्या होगा, होगा इंटरसेक्टिंग ग्राफ। इस तरह से दोनों ग्राफ एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा। तो आपको तीनों चीज़, तीन चीज़ें जाननी होगी। पहला कंडीशन है A one by A two is not equal to B one by B two, तो सॉल्यूशन होगा यूनिक, it means सिर्फ वन सॉल्यूशन होगा, एक्स का वन वैल्यू आएगा और वाई का वन वैल्यू आएगा। और यदि और ग्राफ कैसा होगा, ग्राफ इंटरसेक्टिंग होगा। ग्राफ को देख के भी हम नंबर ऑफ सॉल्यूशन पता कर सकते हैं। ये देखिए, ये दोनों ग्राफ सिर्फ वन पॉइंट पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इसलिए वन इक्वेशन वन सॉल्यूशन हुआ। यदि एक से ज़्यादा पॉइंट पे टच करेंगे तो एक से ज़्यादा सॉल्यूशन होगा, किसी भी पॉइंट पे टच नहीं करेंगे तो कोई भी सॉल्यूशन इसका नहीं होगा। दूसरा कंडीशन, कंडीशन नंबर टू, यहाँ देखें कि A one by A two is not equal to B one by B two हो गया। यदि A one by A two और B one by B two equal हो जाए, if A one by A two is equal to B one by B two हो जाए तो क्या हो सकता है सॉल्यूशन। तो A one by A two और B one by B two दोनों आपस में यदि इक्वल हो जाए तो फिर आपको ये भी जानना पड़ेगा कि C one by C two, ये कांस्टेंट टर्म जो C one by C two वो इक्वल है या नहीं। यदि ये भी इक्वल हो जाए, C one by C two भी इक्वल हो जाए तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होता है, मेनी सॉल्यूशंस होता है, है ना, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। और इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन है तो इसका ग्राफ क्या होगा, कॉन्साइडेंट ग्राफ होगा। एक ग्राफ के ऊपर ही दूसरा ग्राफ बनेगा, it means दोनों ग्राफ का लाइन सेम होगा, इसे कहते हैं कॉन्साइडेंट ग्राफ। तो ग्राफ कॉन्साइडेंट होगा, ओवरलैप होगा। तो आप देखें कि इसमें ये दोनों ग्राफ, हम यदि क्वेश्चन हो कि ये दोनों ग्राफ एक दूसरे को कितने पॉइंट पर टच कर रहे हैं, तो इनफाइनाइट पॉइंट पर टच कर रहे हैं, इसलिए सॉल्यूशन भी क्या हो गया, infinite, infinite number of solutions, infinite number of solution हो गया। कंडीशन इसका है A one by A two B one by B two is equal to C one by C two. Third condition है, यदि A one by A two B one by B two के इक्वल है लेकिन C one by C two के इक्वल नहीं हुआ तो क्या होगा, C one by C two के यदि इक्वल नहीं होगा तो इस सॉल्यूशन जो है, है वो नो सॉल्यूशन होगा, नो सॉल्यूशन एट ऑल, कोई भी सॉल्यूशन इसका नहीं होगा। नो सॉल्यूशन है it means वो ग्राफ एक दूसरे को कहीं भी टच नहीं करेगा। तो किस तरह का ग्राफ आएगा, वो ग्राफ आएगा पैरेलल, पैरेलल लाइंस एक दूसरे को कहीं भी टच नहीं करते हैं तो इस, इसका ग्राफ जो होगा वो पैरेलल होगा। तो थ्री टाइप्स ऑफ कंडीशन है, आपको जान लेना होगा। पहला था A one by A two is not equal to B one by B two, दूसरा में A one by A two और B one by B two equal हुआ, लेकिन C one by C two equal है या नहीं ये आपको देखना पड़ेगा। यदि C one by C two भी इक्वल है तो many solution, infinite number of solution. यदि C one by C two भी इक्वल नहीं है तो नो सॉल्यूशन होगा, ग्राफ इसका पैरेलल आएगा। इसमें एक चीज़ आपको और ध्यान देने की ज़रूरत है, वो है कंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट होगा या इनकंसिस्टेंट होगा। तो कंसिस्टेंट मीन्स होता है there is solution. आप समझ सकते हैं कंसिस्टेंट मतलब there is solution. यदि सॉल्यूशन है, इक्वेशन का सॉल्यूशन है तो इक्वेशन कंसिस्टेंट होगा। यदि कोई भी सॉल्यूशन नहीं है तो इनकंसिस्टेंट होगा। तो हमने अभी देखा कि हमारे पास थ्री कंडीशंस है। पहला कंडीशन में यूनिक सॉल्यूशन था, वन सॉल्यूशन था, तो वो क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा। दूसरा कंडीशन जिसमें A one by A two is equal to B one by B two equal to C one by C two था, उसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन था, तो वो भी कंसिस्टेंट हुआ। लेकिन इस कंडीशन में कोई सॉल्यूशन नहीं है, तो ये क्या होगा, इनकंसिस्टेंट। तो आपको इस तरह से चार चीज़ें जाननी है। पहला कंडीशन क्या है, दूसरा सॉल्यूशन का टाइप क्या है, नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितना है, तीसरा ग्राफ किस तरह का आएगा, और चौथा ये कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। तो इस, इस चार्ट को आप ध्यान में रख के आप पता कर सकते हैं।